Welcome back students. इस लेक्चर में हम Fermenter डिज़ाइन पे बात करते हैं कि जो हमारे पास आ, जो हम fermenter यूज़ करते हैं आ, उनका डिज़ाइन किस तरह होता है, कंस्ट्रक्शन उनकी किस तरह होती है। तो स्टार्ट करते हैं आ, अपने लेक्चर को। ये जो डिज़ाइन है fermenter का, अगर हम टॉप से इसका स्टार्ट कर देते हैं तो इधर जो है ये agitator लगा होता है, ये पूरा का पूरा agitator है। इधर जो है मोटर लगा होता है और ये मोटर जो है ये क्या करता है, स्टेयरिंग करता है। तो ये इधर जो है स्टेरर लगा होता है। ये जो है ये ये शाफ्ट है, शाफ्ट जो है इस शाफ्ट के साथ इम्पेलर्स लगे होते हैं। इम्पेलर्स होते हैं ब्लेड्स। तो इनका काम होता है इम्पेलर्स का कि ये प्रॉपरली एजिटेशन करते हैं, क्योंकि ये रेगुलरली रोटेट करते हैं, तो इनकी रोटेटर से जो है ये पूरा मीडिया जो है ये एजिटेट करता है। तो इस एजिटेशन से प्रॉपर जो है न्यूट्रिएंट और ऑक्सीजन की मिक्सिंग होती है और सेल्स को जो है जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो अवेलेबल होते हैं और जो मेटाबोलाइट्स हैं वो भी इजीली होमोजीनियसली डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। साथ में एसिड बेस कंट्रोल भी होता है। इधर जो है हम अगर फॉर एग्जांपल मीडियम जो है एसिडिक हो रहा होता है, क्योंकि इधर पीएच प्रोब्स लगे होते हैं, तो वो पीएच की डिटेक्शन करते हैं कि ऑप्टिमम पीएच से बिलो जा रहा है या अबव जा रहा है। तो मोस्टली जो फर्मेंटेशन प्रोसेस है इसमें मीडिया एसिडिक हो जाता है, तो इधर से एसिड बेस कंट्रोल होता है। तो इधर से हम पीएच को एसिड बेस की मदद से जो है वो हम पीएच को कंट्रोल करते हैं। आ, साथ में जो है इधर ये जो है कल्चर मीडियम है जो fermenter में एक पर्पस के लिए जो है हम माइक्रोबियल ग्रोथ के लिए हम ऐड करते हैं। मोस्टली ये लिक्विड मीडिया होता है। इधर पीएच प्रोब्स के साथ साथ टेम्परेचर प्रोब्स भी लगे होते हैं जो ऑप्टिमम टेम्परेचर को डिटेक्ट करते हैं। और इस तरह जो है impeller जो है ये प्रॉपर मिक्सिंग करते हैं। Cooling Jacket होता है। Cooling Jacket में ये होता है कि इधर हम कोल्ड वाटर डालते हैं, यानी ठंडा पानी हम इसमें डालते हैं, सर्कुलेट करते हैं। अच्छा, ये जो है इसके बाहर ही लगे होते हैं, मीन्स कि अगर हम कोल्ड वाटर को इसमें इनलेट के थ्रू एंटर कर देते हैं तो ये मीडियम में ऐड नहीं होते, बल्कि बाहर ही इस Cooling Jacket में सर्कुलेट करते हैं। और इधर आउटलेट लगा होता है, इस आउटलेट के थ्रू जो है फिर ये पानी जो है अपने साथ हीट को एब्जॉर्ब करके बाहर निकल जाता है। तो इस तरह मीडियम की हीटिंग को कंट्रोल करते हैं, हीटअप को कंट्रोल करते हैं ये Cooling जैकेट्स। इसके अलावा इधर हार्वेस्टिंग पाइप होता है। इधर हार्वेस्टिंग पाइप से हम क्या कर देते हैं कि फॉर एग्जांपल अगर हमने सैम्पलिंग करनी होती है तो सैंपल भी ले सकते हैं, या प्रोडक्ट को जो है वो हमने रिकवर करना होता है तो वो इस हार्वेस्टिंग पाइप के थ्रू हम रिकवर कर सकते हैं। इधर जो है एक जो है Sparger सिस्टम लगा होता है। Sparger सिस्टम के थ्रू हम स्टीराइल एयर को प्रोवाइड करते हैं अगर हमने एरेशन करनी है या ऑक्सीजन को सप्लाई करना होता है तो। इधर जो है कंप्रेस्ड एयर इनलेट होता है, यानी हम इधर क्या करते हैं कि कंप्रेस्ड एयर को एंटर कर देते हैं प्रेशर से, लेकिन वो एयर जो है वो स्टीराइल होता है क्योंकि इधर एक फिल्टर पेपर लगा होता है और उस फिल्टर पेपर से हम एयर को पास कर देते हैं। तो इस तरह एक स्टीराइल एयर जो है अंदर एंटर होता है जो एरेशन करता है। इधर जो है ये सैम्पलिंग पॉइंट है, अगर हमने टाइम टू टाइम इस Fermenter से सैम्पलिंग करनी होती है, फॉर एग्जांपल प्रोडक्ट की क्वांटिटी को मेजर करने के लिए ना, या फॉर एग्जांपल सेल बायोमास को देखने के लिए, तो इधर जो है हम सैम्पलिंग पॉइंट से हम सैंपल भी ले सकते हैं। अच्छा, इधर जो है ऑक्सीजन सेंसर भी होता है जो मीडियम में ऑक्सीजन लेवल को चेक करते हैं। और साथ में जो है इधर बैफल्स लगे होते हैं। बैफल्स ये दो जो आप लोग देख रहे हैं वर्टिकली या रेडियली जो है इसके साथ अटैच होते हैं बैफल्स। अब बैफल्स का फंक्शन ये होता है कि जब ये इम्पेलर्स रन करते हैं, रोटेट करते हैं, तो इधर वॉर्टेक्स जनरेट होता है। तो वॉर्टेक्स जो है ये डेंजरस भी हो सकता है अगर बहुत स्पीड से हो तो ये इवन Fermenter को जो है वो डैमेज कर सकते हैं या सैंपल बाहर गिर सकता है। तो इस वजह से इस वॉर्टेक्स को कम करने के लिए या उसको ब्रेक करने के लिए इधर बैफल्स लगे होते हैं। ये बैफल्स जो हैं ये उनको यूनिफॉर्म रखते हैं और उसको वॉर्टेक्स को ब्रेक करते हैं, मीडिया की वॉर्टेक्स को ब्रेक करते हैं। तो ये जो है डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं। इसके अलावा जो है Cooling Jackets लगे होते हैं। अब Cooling Jackets का क्या फंक्शन होता है, ये जो लार्ज इंडस्ट्रियल स्केल fermenters हैं वो बेसिकली स्टेनलेस स्टील के बने होते हैं कि मजबूत होते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं, स्टेनलेस स्टील के बने होते हैं और एक्सटर्नली इसके साथ Cooling Jackets अटैच होता है। अब इस Cooling Jackets के थ्रू हम हॉट स्टीम को भी पास कर सकते हैं। जिस तरह फॉर एग्जांपल अगर हमने वेसल की स्टरलाइजेशन करनी होती है तो हॉट स्टीम पास करते हैं, या अगर मीडिया से हमने हीट को रिमूव करना होता है तो कोल्ड वाटर इससे पास करते हैं in order to cool down the medium. तो मीडियम को कूल डाउन करने के लिए हम क्या करते हैं कि इससे फिर कोल्ड वाटर को पास करते हैं। अच्छा, इसके अलावा जो हैं जो Cooling Jackets हैं कि ये स्टरलाइजेशन के लिए, मीडियम की स्टरलाइजेशन के लिए भी ज़रूरी होते हैं और साथ साथ में हीट को रिमूव करने के लिए भी ज़रूरी होती हैं। तो ये बहुत ही फर्मेंटेशन प्रोसेस को रेगुलेट करने के लिए ये इम्पोर्टेंट होती हैं। और इसके अलावा ये Cooling Jackets के अलावा इंडस्ट्रियल Large fermenters में जो है फिर हमारे पास जो है वो कॉइल्स भी लगे होते हैं, Internal coils, जिस तरह आप लोगों को ये नज़र आ रहे हैं ये Internal coils हैं। ये Internal coils भी Cooling Jackets की तरह का काम करते हैं। इससे जो है हम फॉर एग्जांपल अगर मीडिया में जो है वो हीट रिक्वायर्ड होते हैं तो हम इससे जो है स्टीम पास करते हैं कि फॉर एग्जांपल अगर इनएडिक्वेटली जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टेम्परेचर होता है, हीट होता है, तो हम इससे स्टीम को पास करते हैं और मीडिया के टेम्परेचर को मेंटेन करते हैं। और अगर फॉर एग्जांपल मीडिया का हीट अप हो जाता है, हीट ज़्यादा हो जाता है, तो हम इन कॉइल्स में भी जो है वो कोल्ड वाटर को सर्कुलेट कर देते हैं, तो इस तरह जो है मीडियम का टेम्परेचर जो है वो डाउन हो जाता है। और सेकंड जो है वो Aeration System है। एरेशन जो है फॉर एग्जांपल अगर माइक्रोबियल डेंसिटी ज़्यादा होती है, यानी ज़्यादा अमाउंट में सेल बायोमास मौजूद होता है, तो उनको ट्रिमेंडस डिमांड ऑफ ऑक्सीजन होता है, यानी ऑक्सीजन उनके लिए एरोबिक कल्चर्स के लिए ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इसके लिए हमारे पास अब Aeration System के लिए दो डिवाइसेस होते हैं, एक होता है स्पार्जर सिस्टम और दूसरा इम्पेलर होता है। ये दो सिस्टम्स लगे होते हैं। जो स्पार्जर सिस्टम है इसमें क्या होता है कि टेनी होल्स होते हैं, सीरीज ऑफ ये जो है मेड होता है, जिस तरह आप लोग इस इमेज में देख रहे हैं ये स्पार्जर सिस्टम है। तो इसमें क्या होता है, एक ये जो है metal ring होता है या नोजल होता है जिसमें टेनी टाइप्स होल्स लगी होती हैं और इसमें जो है हम एयर को पास करते हैं, लेकिन पहले उस एयर को स्टरलाइज करते हैं। तो जब ऑक्सीजन इससे पास होता है तो ये हम हाई प्रेशर पे पास करते हैं और इससे जो है फिर क्या होता है कि टैनी बबल्स जो हैं इस तरह जनरेट होते हैं। यानी मीडिया में जब हम इससे एयर पास करते हैं स्पार्जर से तो इधर जो है टैनी बबल्स प्रोड्यूस होते हैं। अब वो टैनी बबल्स जो हैं वो क्या करते हैं कि वो एफिशिएंट मेथड से ऑक्सीजन को सप्लाई करते हैं या डिस्ट्रीब्यूट करते हैं throughout the medium. Throughout the medium जो है एफिशिएंट उसकी मीडियम की एरेशन होती है। इस स्पार्जर सिस्टम का ये फ़ायदा होता है। तो इस तरह ऑक्सीजन जो है ये वो पूरे मीडियम में पास होता है। और सेकंड जो है एम्पेलर्स होते हैं, इम्पेलर जो हैं ये एजिटेट करते हैं मीडिया को, रोटेट करते हैं प्रॉपरली और क्या कर देते हैं, मिक्स कर देते हैं या स्टेयर कर देते हैं। तो ये जब रन होते हैं इम्पेलर्स जो हैं ये रन होते हैं तो प्रॉपरली जो है मिक्सिंग होती है मीडियम की थ्रू आउट, उसमें न्यूट्रिएंट और ऑक्सीजन जो है प्रॉपरली मिक्सअप होता है। तो इस एयर को प्रोवाइड करने के लिए ये स्पार्जर सिस्टम और इम्पेलर सिस्टम ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। Okay student, thank you so much.